फ्रेंड्स, गूगल पे जब लॉन्च किया था तब वो तेज नाम से जाना जाता था। अब रिसेंटली उसका नाम चेंज करके गूगल पे किया है। एक डिजिटल पेमेंट ऐप है और भी काफ़ी सारे डिजिटल पेमेंट ऐप अवेलेबल है, बट गूगल पे आजकल काफ़ी पॉपुलर हुआ है because उसके काफ़ी सारे रीजंस हैं। आप गूगल में भी इसके बेनिफिट्स चेक करोगे, सर्च करोगे benefit benefit of using Google Pay, आपको इतने सारे गूगल पे के बेनिफिट्स मिले। सबसे इम्पॉर्टेंट है सिक्योरिटी। ये काफ़ी ज़्यादा सिक्योर माना जाता है। इसमें काफ़ी इजीली और फास्ट मनी ट्रांसफ़र होते एक बैंक से दूसरे बैंक अकाउंट में। इस ऐप से मोबाइल रिचार्ज हो सकता है, पेमेंट मोबाइल बिल पेमेंट हो सकता है, यूटिलिटी बिल्स और काफ़ी सारी चीज़ें हो सकती है और आपको काफ़ी अच्छे अट्रैक्टिव कैशबैक ऑफर्स मिलते हैं और उस पर कोई एडिशनल कॉस्ट नहीं है। सो, देखते हैं कैसे गूगल पे ऐप डाउनलोड करना है, कैसे उसमें बैंक अकाउंट ऐड करना है और कैसे एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करने हैं। पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए जिसको आप गूगल पे से ट्रांसफ़र करना चाहते हो उसके पास भी गूगल पे ऐप होना चाहिए, तो आप उनका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यूज़ करके उस बैंक अकाउंट में पैसे भेज सकते हो। इसमें सेंड एंड रिसीव्ड दो ऑप्शन है, पैसे भेजने के लिए सेंड है और रिसीव्ड के लिए भी आप लिंक भेज सकते हो। और उसमें काफ़ी सारे ज़्यादा फ्रॉड होते हैं आजकल, क्योंकि कोई फ्रॉड आपको रिसीव्ड का लिंक भेज देता है और अगर आप उस पर क्लिक करते हो तो आपके बैंक अकाउंट से डायरेक्ट मनी डेबिट हो जाते हैं। ये सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है गूगल पे ऐप का। तो let's see the process. Download करने के लिए एंड्रॉयड के लिए play store and Apple phone के लिए ऐप स्टोर में जाना है, यहाँ गूगल पे टाइप करना है। सो ये गूगल पे फॉर इंडिया वाला ऐप आपको डाउनलोड करना है। आप यहाँ नीचे स्क्रॉल करोगे तो इसका रेटिंग आपको मिलेगा 4.7 आउट ऑफ 5। ये सबसे रेटेड, बहुत अच्छा रेटेड ऐप है, इसलिए ज़्यादा पॉपुलर। ये इंस्टॉल हुआ है। इंस्टॉल होने के बाद यहाँ आपको मोबाइल नंबर डालना है। ये मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट के साथ रजिस्टर्ड होना होना ज़रूरी है। वही नंबर आपको यहाँ डाल के यहाँ नेक्स्ट करना है। यहाँ अलाउ कर अलाउ करने के बाद यहाँ आपको कंटिन्यू करना है। नेक्स्ट विंडो पे जो नंबर मोबाइल नंबर आपने डाला है उस पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी यहाँ इंटर करना है और आपका ऐप इंस्टॉलेशन हो गया। यह एक नोटिफिकेशन दिखेगा एक्सेस your location, उस पर आपको अलाउ वाइल यूजिंग ऐप करना है और ओके करना है। और अब बैंक अकाउंट ऐड करने के लिए यहाँ आपको ऐड बैंक अकाउंट में जाना है। आपका जो भी बैंक है यहाँ सिलेक्ट करना है। जब भी आप बैंक सिलेक्ट करो इस तरह का एक एसएमएस आपके बैंक अकाउंट वेरीफाई करने के लिए जाएगा। यहाँ आपको ओके करना है और ये एसएमएस आपको सेंड करना है।
वेरिफिकेशन इमीडिएट हो जाता है। उसके बाद आपको एक यूपीआई पिन क्रिएट करना है जो बैंक अकाउंट आपने ऐड किया है। यूपीआई पिन के लिए जब आप नेक्स्ट करोगे इस तरह का पेज दिखेगा। यहाँ आपके बैंक अकाउंट का एटीएम का लास्ट सिक्स डिजिट डालना है और एक्सपायरी डेट डालनी है। यूपीआई आईडी क्रिएट सबमिट करने के बाद एक ओटीपी आएगा, यहाँ आपको सबमिट करना है और आपके बैंक अकाउंट ये डेबिट कार्ड का यहाँ एटीएम पिन नंबर डालना है और सबमिट करना है। नेक्स्ट पेज पे यूपीआई पिन आपको री इंटर करके सबमिट करना है। सॉरी, यहाँ आपको यूपीआई पिन जनरेट करना है, न्यू पिन, और नेक्स्ट पेज पे आपको फिर से री इंटर करना है यूपीआई पिन। यह आपको फिर से कंफर्म करना है न्यू यूपीआई पिन। और इस तरह से बैंक अकाउंट आपका गूगल पे में ऐड किया है और इस तरह आपको यहाँ पे आपको यूपीआई पिन आईडी दिखेगा और आप इस तरह से पेमेंट कर सकते हो। आपको ट्रांसफ़र करना है तो न्यू में जाके यहाँ आप जिसके पास गूगल पे अकाउंट है उसका नाम सर्च कर सकते हो और नाम सर्च करने के बाद उसे सिलेक्ट करके आप पेमेंट कर सकते हो। आप मैं एग्जाम के लिए एग्जाम्पल के लिए आपको एक दिखाता हूँ। जैसे ही आप वो नंबर पे क्लिक करोगे आपको यहाँ एक पे और रिक्वेस्ट दो ऑप्शन है। पे करने के लिए आपको यहाँ अमाउंट डालना है और फिर यस करना है, ओके करना है और प्रोसीड टू पे पे क्लिक करना है। यहाँ आपको यूपीआई पिन डालना है, सबमिट करना है। Amount debited. Thanks for watching this video. अगर आपको वीडियो आया तो लाइक पसंद आया।